स्वागत है आपका आपके अपने चैनल keysums में। आज हम पढ़ने जा रहे हैं matrices की क्लास नंबर टू। ठीक है, इस क्लास में हम पढ़ेंगे types of matrices. ठीक है, मैट्रिक्स कितने टाइप की होती है? टोटल मिला के सेवन टाइप्स की मैट्रिक्स होती है। ठीक है, एक एक करके हम उसके बारे में पढ़ते हैं। चलिए देखिए, पहले पहले टाइप की मैट्रिक्स पढ़ते हैं। पहले टाइप की मैट्रिक्स है, मान लीजिए ये है कॉलम मैट्रिक्स। ठीक है, देखो एक मैट्रिक्स को बोलते हैं एक्स से डिनो करते हैं, मैट्रिक्स बोलते हैं, और अगर प्लूरल हो जाए तो उसे बोलते हैं matrices बोलते हैं। ठीक है, ये मैट्रिक्स का प्लूरल वर्ड है। ठीक है, तो कॉलम मैट्रिक्स क्या होती है? कॉलम मैट्रिक्स फॉर एग्जांपल जैसे अगर कोई भी मैट्रिक्स में सिर्फ कॉलम में लिखा हुआ है तो उसे क्या कहते हैं? कॉलम मैट्रिक्स बोलते हैं। इन शॉर्ट जिसमें नंबर ऑफ कॉलम, ठीक है, नंबर ऑफ कॉलम कितने होते हैं? इसमें एक नंबर ऑफ कॉलम होते हैं, उसी को बोलते हैं कॉलम मैट्रिक्स बोलते हैं। ठीक है, ऐसी सेम एज एक होता है रॉ मैट्रिक्स होते हैं। ठीक है, और रॉ मैट्रिक्स किसे किसे बोलते हैं? जिसमें नंबर ऑफ रॉज, ठीक है, नंबर ऑफ रॉज कितनी होती है? वो एक ही होती है, यानी नंबर ऑफ रॉ होती है। ठीक है, एक ही रॉ होती है, उसे क्या कहते हैं? रॉ मैट्रिक्स बोलते हैं। और या देखो कॉलम मैट्रिक्स में क्या हो गया? कॉलम मैट्रिक्स में जिससे कितने कॉलम होते हैं? टोटल मिला के एक ही कॉलम होते हैं। इसमें रॉ कितनी होती है? नंबर ऑफ रॉज कितनी होती है? वो कितनी हो सकती है? ठीक है, ठीक है, और इसमें क्या होती है? नंबर ऑफ कॉलम कितने होते हैं? इसमें भी कोई कितने भी हो सकते हैं, one two three four five six. ठीक है, कोई एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ए मैट्रिक्स नाम दे दिया मैंने, इसमें टू माइनस टू वन। ठीक है, इसमें देखो रॉ कितनी है? रॉ टोटल मिला के तीन है और कॉलम कितने हैं? वन है। ठीक है, बस कॉलम वन है, इससे बस सिंपल सी बात, अगर कॉलम वन है तो क्या बोल देंगे? कॉलम मैट्रिक्स बोल देंगे। ठीक है, एक को कोई मैट्रिक्स सेलेक्ट कर लेते हैं। ठीक है, इसमें रॉ कितनी है? फोर रॉ है और कॉलम कितने हैं? वन है। तो number of column, number of column कितने हैं? वन है ना, सिंपल, तो इसे क्या बोल देंगे? कॉलम मैट्रिक्स बोल देंगे। ठीक है, ऐसी रॉ कितनी हो सकती है? देखो एक और मैट्रिक्स बोलते हैं। ठीक है, नंबर ऑफ रॉ कितने वन है और कॉलम कितने हैं? वो भी वन है, वन बाय वन का ऑर्डर है। इसे भी क्या बोलेंगे? कॉलम मैट्रिक्स बोलेंगे, बिकॉज आपको सिर्फ इससे मतलब है, किससे? कॉलम से। और आपको पता है ऑर्डर में कैसे लिखते हैं, पहले आई और फिर जे लिखते हैं। आई का मतलब क्या होता है? नंबर ऑफ रॉ होता है। ठीक है, और जे का मतलब यहाँ पर कॉलम से होता है। ठीक है, तो कॉलम कितने होने चाहिए? कॉलम एक है बस सिंपल, तो इसे आप बोल देंगे कॉलम मैट्रिक्स बोल देंगे। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट, यहाँ पर कुछ ले लेते हैं, एक्स मैट्रिक्स ले लेते हैं। तो एक्स मैट्रिक्स फॉर एग्जाम्पल जैसे ये, ठीक है, तो इसमें टोटल मिला के कितने वो है, क्या कहते हैं, रॉ कितनी है इसमें, रॉ तो एक ही है और कॉलम कितने हैं इसमें, देखो एक दो तीन चार पाँच, पाँच रो, पाँच कॉलम है, तो रॉ कितनी है सिंपल, रॉ से मतलब आपको रॉ तो एक ही है ना, तो बस इसे बोल देंगे रॉ मैट्रिक्स बोल देंगे। ठीक है, सेम एज दूसरा देखते हैं। ठीक है, ऐसी सेम एज इसमें कितने हो गए, वन, एक रो है और कॉलम कितने छः है, तो वन बाई सिक्स है, रॉ कितनी है सिंपल, रॉ वन है सिंपल, इसे क्या बोल देंगे, रॉ मैट्रिक्स बोल देंगे। ठीक है, समझ आया? बस सिंपल सी बात, जितनी एक ही रॉ होगी, अगर नंबर रॉ मैट्रिक्स में एक ही रॉ होनी चाहिए, कॉलम मैट्रिक्स में सिर्फ एक ही कॉलम होना चाहिए बस। ठीक है, कॉलम मैट्रिक्स में नंबर ऑफ रॉज कितनी है उससे फर्क नहीं पड़ता, कॉलम से फर्क पड़ता है, कॉलम वन होनी चाहिए। सेम एज रॉ मैट्रिक्स में सिर्फ रॉ से फर्क पड़ता है, वन होना चाहिए। ठीक है, और नंबर ऑफ कॉलम से फर्क नहीं पड़ता, वो कितने भी हो सकते हैं। ठीक है, चलिए वीडियो को पॉज करके उतार लीजिए, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम। जी देखिए थर्ड देखते हैं, थर्ड आपका square matrix. ठीक है, square matrix. अब square matrix क्या होता है, जिसमें नंबर ऑफ कॉलम और नंबर ऑफ रोज दोनों क्या होते हैं, सेम होते हैं। नंबर ऑफ रोज इक्वल होता है किसके, नंबर ऑफ कॉलम की। ठीक है, नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम दोनों क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए, उसे क्या बोल देंगे, square matrix बोल देंगे सिंपल। ठीक है, फॉर एग्जांपल ले लेते हैं। ठीक है, अब देखो उसमें रॉ कितनी है इसमें, देखो अगर मैं लिखूँ उसको तो यहाँ पे रॉ वन, रॉ टू और रॉ थ्री, कॉलम वन, कॉलम टू। लेकिन अब square matrix क्या बोलते हैं, जिसमें नंबर ऑफ रॉज और नंबर ऑफ कॉलम क्या होते हैं, सेम होते हैं। तो फिलहाल अभी खत्म नहीं हुआ है, इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, एक और कुछ भी मतलब अपने मन से ये लिखने पड़ेंगे। ठीक है, तो उसमें कॉलम भी कितने हो गए, कॉलम भी कितने हो गए, तीन कॉलम हो गए। तो ऑर्डर क्या हो गया इसका, थ्री बाई थ्री का ऑर्डर। अगर ये सेम सेम ऑर्डर होता है, थ्री बाई थ्री का ऑर्डर, वन बाई वन का ऑर्डर, टू बाई टू का ऑर्डर, ठीक है, या फिर टू बाई टू का ऑर्डर, इसे क्या बोलते हैं, इस टाइप के मैट्रिक्स को बोलते हैं square matrix, जिसमें ऑर्डर सेम सेम होते हैं। और थ्री नहीं, ऐसे करके फोर बाई फोर का भी हो सकता है, जिस मर्जी का भी हो। ठीक है, तो कोई एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, मान लेते हैं ये फोर लेते हैं। इसमें नंबर ऑफ रोज कितनी है, देखो नंबर ऑफ रोज कितनी है, वन है, कॉलम कितने वन है, तो वन बाय वन का ऑर्डर है, तो इसे भी क्या बोल देंगे, square matrix बोल देंगे। ठीक है, जिसमें नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम क्या होते हैं, सेम होते हैं, उसे square matrix बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका फोर्थ है डायगोनल मैट्रिक्स।
ठीक है, अब डायगोनल मैट्रिक्स क्या होते हैं, पहले तो देखो डायगोनल मैट्रिक्स में दो दो चीज़ें हैं। पहला कि वो square matrix तो होना ही चाहिए। square matrix मतलब मतलब नंबर ऑफ रो और नंबर ऑफ कॉलम क्या होंगे, सेम सेम होने चाहिए, सिंपल। ठीक है, ठीक है, रॉज और इक्वल क्या होने चाहिए, कॉलम से होने चाहिए, जितनी रॉज है उतनी कॉलम होने चाहिए, उसे बोलेंगे square matrix. सेकंड में क्या है कि आपका जो डायगोनल होगा ना, ठीक है, डायगोनल में डायगोनल जो होंगे उसमें कोई डिजिट लिखी होगी, डिजिट मतलब कि वन टू थ्री लिखा होगा, मतलब कुछ और नंबर लिखा होगा, बाकी सब में जीरो जीरो होंगे। फॉर एग्जांपल देख लेते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल थ्री, देखो मैंने ऐसे लिख दिया ये, बाकी सब जगह मैं जीरो लिख रहा हूँ। ठीक है, अब देखो ये स्क्वायर थ्री बाई थ्री का ऑर्डर है, थ्री बाई थ्री का ऑर्डर है, तो ये square matrix तो हुआ। अब डायगोनल देखो, इसके डायगोनल में ही कुछ ना कुछ लिखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है, बाकी सब जगह क्या लिखा है इन्होंने, देखो जीरो जीरो लिखा है, बाकी सब जगह जीरो लिखा हुआ है, सिर्फ डायगोनल में कुछ ना कुछ लिखा हुआ है। तो ऐसे मैट्रिक्स क्या बोलते हैं, डायगोनल मैट्रिक्स बोलते हैं। डायगोनल में कुछ ना कुछ लिखा होगा उसे बोलेंगे। ठीक है, नेक्स्ट, जैसे मान लो टू बाई टू का ऑर्डर ले लेते हैं, टू का टू बाई टू का ऑर्डर तो यानी कि फाइव सिक्स ले लिया, बाकी सब जगह क्या होना चाहिए जीरो। ठीक है, बाकी सब जगह क्या लेंगे, जीरो लेंगे। ठीक है, देखो इसमें भी क्या है, डायगोनल में कुछ ना कुछ लिखा हुआ है, सिर्फ डायगोनल में लिखा हुआ है, बाकी सब जगह जीरो है, इसे क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे, डायगोनल मैट्रिक्स बोलेंगे। ठीक है, एक और एग्जांपल ले लेते हैं। ये वन बाय वन का ऑर्डर है, अब इसके डायगोनल में क्या लिखा हुआ है इन्होंने, डायगोनल में फाइव लिखा हुआ है, बाकी सब जो, बाकी तो कोई नंबर ही नहीं है, बाकी कोई नंबर नहीं है, तो इसलिए ये square matrix भी है। ठीक है, ये square matrix भी है और साथ में ये डायगोनल मैट्रिक्स भी है। ठीक है, इसे आप डायगोनल मैट्रिक्स भी बोल सकते हो, इसे आप रॉ मैट्रिक्स भी बोल सकते हो, इसे आप कॉलम मैट्रिक्स भी बोल सकते हो। ठीक है, ये सब ये कॉलम मैट्रिक्स भी है बिकॉज एक ही कॉलम है, एक ही रो है, और square matrix भी बोल सकते हैं बिकॉज एक ही रो एक ही कॉलम, वन बाय वन का ऑर्डर है, और डायगोनल मैट्रिक्स बिकॉज डायगोनल में कुछ ना कुछ लिखा है, बाकी सब जगह जीरो, मतलब कुछ नहीं है, तो वैसे वैसे तो एक ही एलिमेंट है इसके अंदर। ठीक है, समझ आ गया, ये डायगोनल मैट्रिक्स कहलाते हैं। ठीक है, वीडियो को पॉज कर लीजिए, उतार लीजिए इसको। देखिए फिफ्थ पे है आपकी scalar matrix. ठीक है, अब scalar matrix क्या बोलते हैं, देखो scalar matrix के पहले तो ये क्या होना चाहिए, ये आपका square matrix होना चाहिए।
ठीक है, दूसरा ये आपका डायगोनल मैट्रिक्स भी होना चाहिए। डायगोनल मैट्रिक्स मतलब डायगोनल में कुछ ना कुछ लिखा हो, बाकी सब जगह जीरो लिखा हो, ठीक है। और तीसरी जो खूबी है वो जो डायगोनल में जो नंबर लिखे होंगे ना वो सब इक्वल लिखे होंगे, मतलब इक्वल मतलब सेम लिखे होंगे, ठीक है। और क्या लिखे होंगे देखो एग्जाम्पल समझाते हैं। जैसे ले लेते हैं थ्री बाई थ्री का ऑर्डर ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ले लिया मैंने, मान लो कि फाइव ले लिया, तो डायगोनल में हर जगह फाइव ही लिखा होना चाहिए, बाकी सब जगह जीरो, ठीक है। ऐसी मैट्रिक्स को क्या बोलते हैं, डायगोनल scalar matrix बोलते हैं इसे, ठीक है। इनके जो डायगोनल देखो पहले तो square matrix है बिकॉज ये थ्री बाई थ्री का ऑर्डर है, दूसरा ये डायगोनल है बिकॉज क्यों डायगोनल में कुछ ना कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। अगर डायगोनल सेम टू सेम लिखे हुए हैं, सेम नंबर है सब, है ना, सेम नंबर है, अगर सेम नंबर है तो उसे क्या बोल देंगे, scalar matrix बोल देंगे, ठीक है। नेक्स्ट अगला देखते हैं, नेक्स्ट है आपका सिक्स्थ identity matrix, ठीक है। अब identity matrix क्या होती है, इसको ना एक मैट्रिक्स आई से भी डिनोट करते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है सिंपल कि इसके ये भी जैसे फॉर एग्जांपल थ्री बाई थ्री का ऑर्डर ले लेते हैं एग्जांपल में, तो यहाँ पर डायगोनल में क्या लिखा होना चाहिए, वन लिखा होना चाहिए, बाकी सब जगह जीरो। स्पेशल है कि डायगोनल में वन ही वन लिखा होगा, ठीक है। तो देखो अब इसके डायगोनल में कुछ ना कुछ लिखा हुआ है, है ना, तो डायगोनल मैट्रिक्स है, ये ऑर्डर के सेम है, मतलब थ्री बाई थ्री का ऑर्डर है, नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम दोनों सेम है, ये स्क्वायर square matrix भी है, और डायगोनल जो नंबर लिखे हुए सेम टू सेम है सारे, तो ये scalar matrix भी कहला देगा, ठीक है। बट अगर इसमें वन वन लिख दिया तो इसे identity matrix बोल देंगे, यानी कि आई मैट्रिक्स बोल देते हैं इसे, ठीक है। अगर वन के अलावा मान लो माइनस वन ये लिखा होता, ठीक है, तो इसे क्या बोलते हैं, scalar matrix बोल देते हैं, या कुछ और लिखा होता तो क्या बोलते हैं, scalar matrix बोलते हैं इसे। समझ आया। फिलहाल ये identity matrix है। इसके और कोई एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे टू बाई टू का ऑर्डर ले लेते हैं, तो टू बाई टू के ऑर्डर हम अगर लेंगे तो क्या होगा, सिंपल देखो, जैसे वन और वन लिखा होगा, बाकी सब जगह क्या लिखा होगा, जीरो लिखा होगा, ठीक है। अगर वन बाई वन के ऑर्डर में लेंगे तो ये बीच में क्या लिखा होना चाहिए, वन, बस डायगोनल में वन लिख दिया, बस सिंपल। तो ये क्या कहलाएगा, ये identity matrix कहलाएगा, यानी कि आई मैट्रिक्स, ठीक है। नेक्स्ट एक और देखते हैं, लास्ट है आपका सेवन्थ, ठीक है, ये आपका जीरो मैट्रिक्स, ठीक है। जीरो मैट्रिक्स जैसे नाम से पता लग रहा है, सिंपल, इससे इसमें आ, ये square matrix हो या ना हो फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, ये किसी भी ऑर्डर का हो सकता है, ठीक है, ये किसी भी ऑर्डर का हो सकता है, उसमें फर्क नहीं पड़ता, टू बाई टू का हो, वन, वन बाई थ्री का हो, ठीक है, किसी भी ऑर्डर में हो सकता है। लेकिन जो, जो भी एलिमेंट्स होंगे ना आपके, जैसे वन टू है ना, सॉरी, जो भी एलिमेंट्स होंगे, ठीक है, वो सब जीरो होंगे। किस ऑर्डर का ये देखो, रॉ कितने हैं, दो रॉ है और कॉलम कितने, तीन, तो टू बाई थ्री का ऑर्डर है, ठीक है। square matrix नहीं है, मतलब square matrix भी हो सकता है, ऐसी बात नहीं है, बट ये क्या है, सब एलिमेंट क्या है, जीरो जीरो है, बस इसे क्या बोल देंगे, जीरो मैट्रिक्स बोल देंगे। तो अगर ये टू बाई टू के ऑर्डर का है तो जीरो देखो, तब भी एलिमेंट क्या होने चाहिए, सिंपल जीरो होने चाहिए, ठीक है। अगर मान लो वन, वन, वन बाई टू का है, वन बाई टू मतलब क्या हो गया, कॉलम कितने हैं, दो, तो ये तो बस सिंपल जीरो जीरो होने चाहिए सारे मैट्रिक्स, उससे क्या बोल देंगे, जीरो मैट्रिक्स बोल देंगे, ठीक है। समझ में आ गया होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, टिल देन बाय बाय।